दोस्तों, अमूमन हम ये मानते हैं कि हमारा मन ही सभी चीज़ के लिए जिम्मेदार होता है। हमारे अच्छे कामों के लिए, हमारे बुरे कामों के लिए, हमारी प्रोक्रास्टिनेशन के लिए, कामों को टालने के लिए और सब अच्छी या बुरी चीज़ों के लिए। दोस्तों, एक रिसर्च के अनुसार हमारा शरीर भी इसके लिए जिम्मेदार होता है। हम इसको कितनी नींद देते हैं, हम इसको कैसा भोजन देते हैं। दोस्तों, एक रिसर्च में ये साबित हुआ है कि यदि हम ज़्यादा फास्ट फूड खाते हैं, ज़्यादा ऐसा भोजन खाते हैं जिसके अंदर ऊर्जा तो ज़्यादा होती है, कैलोरीज तो ज़्यादा होती हैं, लेकिन उसके अंदर पोषक तत्व नहीं होते, तो हमारा शरीर और मन दोनों सुस्त हो जाते हैं, काम करना कम कर देते हैं और हमें और ज़्यादा लिथार्जिक बनाते हैं, जिससे हम एक विशियस साइकिल में ट्रैप हो जाते हैं और हमारा मन भी इससे प्रभावित होता है, जिससे हमारे डिसीजन पे भी असर पड़ता है। दोस्तों, हमें एक संतुलन बनाना है, एक बैलेंस बनाना है, अपने मन के साथ साथ अपने शरीर के स्वास्थ्य के लिए भी काम करना है। भोजन भी अच्छा लेना है, नींद भी पूरी लेनी है, काम भी करना है। इसे ही हम वर्क लाइफ बैलेंस कह सकते हैं। दोस्तों, ये थे वो चार शानदार लेसन जो ये शानदार किताब हमें सिखाती है। यदि आपको लगता है कि औरों के भी काम आ सकते हैं तो इसे शेयर करना ना भूलें और इस तरह की मोटिवेशनल इंस्पिरेशनल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।